दोस्तों, आयु के टॉपिक को हमें आगे कंटिन्यू करना है। कुछ क्वेश्चन हमने कराए थे, आगे क्वेश्चन अपन शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लेते हैं, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ कि क्वेश्चन क्या है। आज का क्वेश्चन है ए और बी की आयु का अनुपात दे रखा है पाँच चार। ए और बी की आयु का अनुपात क्या दे रखा है? पाँच चार। यदि ए की वर्तमान आयु बी की पांच वर्ष बाद की आयु का अंतर कितना दिया है? तीन वर्ष है, तो ए और बी की वर्तमान आयु का योग हमें चाहिए। देखिए ये क्वेश्चन में हमें सबसे पहले दिया क्या है, ए और बी का आयु का अनुपात, ए और बी का रेशियो दे रखा है आयु का कितना दिया है? पांच चार। अब आप ये देखिए पूछा क्या है हमसे, क्या पूछ रहा है, आयु का योग कितना है। तो हम डायरेक्टली आंसर दे सकते हैं, केवल देखते ही एक सेकंड के अंदर के आयु का योग पूछा है, तो यहाँ पर रेशियो कितना है पांच चार, तो पांच और चार कितने होते हैं नौ, तो आंसर वही होगा जो नौ से कैंसिल होगा। ऑप्शन क्या दे रखे हैं अड़सठ, तो अड़सठ क्या कैंसिल होगा क्या नहीं होगा। दूसरा ऑप्शन क्या दे रखा है अभी आपका सत्ताईस, सत्ताईस हो सकता है। तीसरा क्या दे रखा है अभी बहत्तर, बहत्तर हो सकता है। चौथा क्या है चौसठ, तो चौसठ नहीं हो सकता। तो बचे कौन से दो ऑप्शन आपके, सत्ताईस या बहत्तर। अब सत्ताईस या बहत्तर को लेके जो भाषा बोल रहा है वो अपन चेक कर लेते हैं क्या सेटिस्फाई कर रहा है। अगर सेटिस्फाई कर रहा है तो आंसर होगा, अन्यथा नहीं होगा। ठीक है, सॉल्व किस तरीके से करेंगे वो यहाँ पे अपन देख लेते हैं। इनकी वर्तमान राशियों जो आयु का योग कितना दिया है नौ एक्स, मतलब कि कितना फाइव एक्स और फोर एक्स, इसको अपन मान सकते हैं। इसके बाद अपन ने आगे क्या बोला है, ए की वर्तमान आयु, तो ए की वर्तमान आयु कितनी रहेगी भाई फाइव एक्स, बी की कितनी भाई, बी की पांच वर्ष बाद की आयु, तो बी की पांच वर्ष बाद की आयु कितनी रहेगी फोर एक्स प्लस के फाइव। ठीक है, इनका अंतर कितना दे रखा है भाई तीन, इनका अंतर दे रखा है तीन। अगर हम इनका क्या कर दें भाई अंतर ये दे रखा है तीन, तो जैसा कह रहा है केवल वैसा करने की हमें जरूरत थी और इससे अपन अंतर ला सकते हैं। चलिए अंदर गुणा करते हैं, फाइव एक्स माइनस का फोर एक्स माइनस का फाइव इक्वल टू थ्री, और यहाँ से अपन कह सकते हैं कि एक्स की वैल्यू कितनी हो गई भाई आठ। एक्स की वैल्यू आठ है, हमें वैल्यू किसकी चाहिए भाई ए और बी के योग की वैल्यू चाहिए। तो ए और बी का योग कितना है अभी आपका नाइन एक्स, तो नाइन एक्स की वैल्यू क्या बन जाएगी, अपन वैल्यू रखेंगे नाइन इंटू का एट, तो कितना हो जाएगा सेवेंटी टू। तो यही अपना आंसर था। ठीक है, तो दोनों की आयु का योग, वर्तमान आयु का योग कितना हो गया सेवेंटी टू। हमने किया क्या है, जैसा दिया केवल वैसा अपन करते गए। ठीक है, तो काफी आसान क्वेश्चन था। आज का अगला क्वेश्चन अपन लेते हैं, इसको अपन हटाते हैं। चलिए आज का अगला क्वेश्चन लेते हैं, इसको अपन हटाते हैं। ठीक है, तो सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है आज का कि ए और बी की वर्तमान आयु का अनुपात कितना है छह पांच। देखिए ए और बी, फिर से ए और बी के बारे में दे रखा है, वर्तमान आयु का अनुपात कितना है सिक्स रेशियो फाइव।
फिर क्या कह रहा है, इनकी आयु का योग कितना है? चवालीस, इनका योग कितना दिया है? फोर्टी फोर ठीक है, आठ वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात क्या होगा ये पूछा है। आठ वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात क्या होगा ये पूछा है। तो देखिए उनकी आयु का अनुपात हमें कब का निकालना, आठ वर्ष बाद का निकालना। तो पहली बात अपन ये देखते हैं वर्तमान में इनकी आयु है कितनी। तो भाई जो चीज में उसी का डिवाइड करते हैं, चवालीस क्या है भाई, इन दोनों का टोटल है। इन दोनों का टोटल कितना हो रहा है भाई, छह और पांच ग्यारह। तो जो चीज उसमें उसी का डिवाइड, जो निकालना उसका मल्टीप्लाई, ग्यारह चौके चवालीस। अब चार का मल्टीप्लाई जिस चीज में करेंगे वो चीज निकलेगी, तो चार छिंग चौबीस, चार पंचे बीस। तो ये वैल्यू निकल के आई किसकी, ये वैल्यू निकल के आई ए और बी की वर्तमान आयु की वैल्यू निकली है। लेकिन चाहिए कब की अभी अपन को, अपन को चाहिए आठ वर्ष बाद की, तो आठ अपन को इसमें जोड़ने पड़ेंगे, आठ अपन को इसमें जोड़ने पड़ेंगे, तो ये कितना हो जाएगा भाई ट्वेंटी एट, ये कितना हो जाएगा आपका थर्टी टू। इसका अनुपात चाहिए था, आप कैंसिल कर सकते हो किससे भाई, चार से, चार अट्ठे बत्तीस और चार सत्ते अट्ठाईस। तो आप देख रहे होगे कि आंसर कितना बन गया आपका एट रेशियो सेवन। यही इस क्वेश्चन का आंसर था। ठीक है, एट रेशियो सेवन डी वाला आंसर। तो क्लियर हुआ अभी आपको? केवल जैसा कह रहा है भाषा को समझना इंपॉर्टेंट है, भाषा को जब तक हम समझ नहीं पाएंगे इन क्वेश्चंस को हम नहीं लगा पाएंगे। रेशियो प्लस भाषा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, अगला प्रश्न लेते हैं आज का। क्या कह रहा है आज का अगला क्वेश्चन कि एक वर्ष पहले समीर और अशोक की आयु का अनुपात चार तीन। समीर है और अशोक है, रेशियो क्या था भाई चार तीन। ये कब की बात है साहब, एक साल पहले की बात है। ठीक है, फिर क्या कह रहा है, एक वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात पांच चार, फाइव फोर। ये कब है, एक साल बाद, ये एक साल बाद है। हमसे पूछ क्या रहे हैं, हमसे कह रहे हैं कि साहब उनकी वर्तमान आयु का योग कितना होगा ये पूछा है। वर्तमान आयु का योग चाहिए तो पहले ये बताओ कि वर्तमान से एक साल पहले, वर्तमान से एक साल बाद गैप कितने का हुआ अभी दो साल का, लेकिन रेशियो में कितने का गैप है साहब, एक साल का। तो इनके गैप में अपने गैप का डिवाइड जो निकालना उसका मल्टीप्लाई। अगर हम ये वैल्यू निकालते हैं, इन इनकी वैल्यू निकालते हैं तो चार का मल्टीप्लाई करोगे तो चार, चार दो, चार दूनी आठ, तो यहाँ पे वैल्यू क्या बन जाएगी आपकी एस और ए की, चार दूनी आठ और दो तिया छह। ये वैल्यू कब की है, जब का ये रेशियो है, और रेशियो कब का, एक साल पहले का है। हमें वर्तमान की वैल्यू पूछी है तो वर्तमान के लिए एक इसमें जोड़ना पड़ेगा, एक इसमें भी जोड़ना पड़ेगा। ये कितना हो गया अभी आपका नाइन, ये कितना हो गया अभी आपका सेवन। हमसे पूछा क्या है, वर्तमान आयु का योग पूछा है, तो वर्तमान आयु का योग मतलब कि ये प्लस का ये मतलब कितना आंसर हो जाएगा अभी आपका सिक्सटीन, ये आंसर था। ठीक है, तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व हमें करना था। उम्मीद है समझ पा रहे होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं अभी अपन, इसको हटाते हैं।
अब आप ऑप्शन से भी चेक कर सकते थे, जरूरी नहीं कि मैसेज आए, हम ऑप्शन से भी चेक कर सकते थे। ऑप्शन क्या क्या दे रखे थे जरा देखें, ऑप्शन से एक दो क्वेश्चन आप एलिमिनेट कर सकते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या दिया है अपन, क्वेश्चन तो दिया है, ऑप्शन क्या दे रखे हैं, बारह, पंद्रह, सोलह और सी एन डी। ठीक है, तो देखिए सी एन डी तो वही हो नहीं सकता कि पूरा डेटा दे रखा है और अपन निकालने के लिए क्या है सॉल्व कर सकते हैं, इसका मतलब क्या है सी एन डी आंसर नहीं हो सकता। सी एन डी कब होता है जब कोई डेटा अपन को नहीं दिया जाए, मतलब रेशियो ये दिया, ये रेशियो दे रख, दे रखा है, कितने साल पहले कितने साल बाद का ये नहीं दे रखा, फिर पूछे तो रेशियो रेशियो तो सिर्फ रेशियो निकल सकता है, नंबर में वैल्यू नहीं आ सकती है। और यही चीज अपन को ध्यान रखनी है आगे जाके, आगे कई सारे क्वेश्चन ऐसे हो सकते हैं जिनमें सी एन डी बने, तो कब काम आएगा, रेशियो रेशियो से केवल रेशियो बनेगा, कभी संख्या नहीं बनेगी। लेकिन इसमें एक संख्या ने दे दी एक वर्ष पहले एक वर्ष बाद, तो वर्ष में संख्या दे रखी है तो इसलिए अपन वर्ष में आंसर निकाल सकते हैं, इसलिए आंसर क्या नहीं हो सकता यहाँ पे सी एन डी। अब इनमें से क्या आंसर होगा, देखिए ये कब का वैल्यू दे रखा है, वर्तमान आयु का योग, लेकिन ये रेशियो कब का भी हमारा एक साल पहले का। अब एक साल पहले जाएंगे तो एक बंदा एक साल कम होगा तो दो बंदा कितने कम होंगे भाई आपके, दो साल कम होंगे। अब दो इसमें से माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा भाई दस, दो इसमें से माइनस कर देंगे कितना बचेगा भाई थर्टीन, और दो इसमें से माइनस कर देंगे कितना बचेगा भाई आपका चौदह। दो साल पहले इनका योग कितना है चार और तीन सात, तो बताइए सात से कैंसिल होने वाला कौन सा भी आपका ये, इसका मतलब ये दोनों आंसर नहीं थे। तो अपन एक बार में पकड़ गए कि आंसर क्या था। तो इस तरीके से अपन ऑप्शन से भी हिट कर सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, इसको हटाते भी अपन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ए और बी की आयु का योग कितना दे रखा है अभी साठ वर्ष। ए और बी का, ए और बी का योग दे रखा है साठ साल। ठीक है, आगे कह रहे हैं दस वर्ष बाद ए बी से तीन गुना हो जाएगा। दस साल बाद की बा, बात है कि ये ए है वो बी से कितना हो जाएगा, तीन गुना हो जाएगा। ऐसा पूछ क्या रहा है अभी अपन से, सिंपल सा क्वेश्चन है, वर्तमान आयु क्या है। ठीक है, दोनों की वर्तमान आयु पूछी है। तो देखिए भाई वर्तमान आयु दोनों की पूछी हुई है, तो पहली बात तो यह है कि दोनों की आयु का योग साठ दे रखा है, दोनों की आयु का योग साठ दे रखा है, तो ऑप्शन में देखिए कि दोनों की आयु का योग साठ कौन से वाले में हो रहा है। तो सिर्फ बी वाला ऑप्शन है जिसमें दोनों की आयु का योग कितना हो पा रहा है, अभी साठ हो पा रहा है और किसी में नहीं हो पा रहा है। तो अपन देखते ही आंसर लगा सकते हैं कि बी है, हमें कुछ सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन अब सॉल्व कैसे करें, तो उसके लिए ये देखिए ये टोटल कब का है साहब, वर्तमान का है, लेकिन ये जो रेशियो वो कब का है, दस साल आगे का है। तो हमें टोटल को भी दस साल आगे ले जाना पड़ेगा, तो दस इसमें जोड़ेंगे, दस इसमें जोड़ेंगे, क्योंकि दोनों ही दस दस साल बढ़ेगा ना, एक अकेला नहीं बढ़ सकता है, बढ़ेगा तो दोनों ही बढ़ेंगे। ऐसा नहीं है कि साहब आज हमें इच्छा नहीं हो रही साहब, आज हमारा व्रत है तो हम बढ़ेंगे नहीं, तो ऐसा नहीं होता है, बढ़ेंगे तो दोनों बढ़ेंगे। ठीक है, तो ये भी बढ़ेगा दस साल, ये भी बढ़ेगा, तो टोटल कितना बढ़ेगा अभी बीस साल। तो दस साल बाद इनका टोटल कितना हो जाएगा अभी अस्सी।
ठीक है, अब जो चीज उसमें उसी का डिवाइड करना है तो तीन और एक चार, चार का इसमें डिवाइड करोगे तो कितना हो रहा है अभी आपका ट्वेंटी, और ट्वेंटी का जिससे मल्टीप्लाई करोगे वो चीज आपकी निकल के आएगी। तो ट्वेंटी का मल्टीप्लाई इससे करोगे तो बीस या साठ और बीस एकम बीस, लेकिन ये वैल्यू कब की निकली, जब का ये रेशियो है, रेशियो कब का अभी आपका दस साल बाद का है, लेकिन चाहिए कब की वैल्यू अपन को वर्तमान ही चाहिए। तो वर्तमान की वैल्यू कैसे निकालोगे, आपको पता है दस साल बाद अगर आप बीस साल के हो तो आज कितने के होगे, दस कम करना पड़ेगा। दस साल बाद आप पचास साल के हो तो आज कितने के होगे, दस साल कम करना पड़ेगा। तो दस साल इसमें से कम करना पड़ेगा और दस इसमें से कम करना पड़ेगा। तो वर्तमान आयु इसकी दस आई, इसकी कितनी आई पचास, जो कि अपन देखते ही आंसर लगा चुके थे केवल क्वेश्चन पढ़ के। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, इसको हटाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आज का, यदि राहुल की आयु, यदि राहुल की आयु पांच वर्ष पहले विनीत की आयु का एक बटे तीन थी। देखिए यदि राहुल की आयु कितने साल पहले की बात हो रही, पांच साल पहले, किसकी, विनीत की आयु का एक बटे तीन थी, ये विनीत की आयु का एक बटे तीन थी। ठीक है, तो हमने पहले भी क्वेश्चन कराए हैं जिसमें बटे वाली संख्या दी रखी होती है, तो एक बटे तीन थी भाई किसका भाई, विनीत का, तो विनीत का एक बटे तीन करना पड़ेगा, तो विनीत की ऐसी वैल्यू माननी पड़ेगी जो तीन से कैंसिल हो जाए। तो सबसे आसान नंबर क्या है, वो तीन ही है। अब इस तीन, अगर विनीत की वैल्यू हम तीन रखेंगे तो ये वैल्यू कितनी बची भाई आपकी एक, तो रवि की वैल्यू कितनी होगी भाई, या राम हो रवि हो कोई भी हो, आर से नाम है, ठीक है, उनकी वैल्यू एक। तो ये पांच साल पहले ऐसी स्थिति थी। अब क्या कह रहा है, आर फोर राहुल दिया है यहाँ पे, राहुल अब सत्रह वर्ष का है तो विनीत की वर्तमान आयु क्या है। राहुल वर्तमान में कितने का अभी सत्रह साल का। अब आप ये बताइए ये रेशियो कब का है साहब, पांच साल पहले का, तो हमें ये नंबर कहाँ का चाहिए भाई, पांच साल पहले का। वर्तमान में भाई साहब कितने के हैं भाई आपके सत्रह साल के, तो पांच साल पहले कितने के होंगे साहब, इसमें से पांच माइनस करेंगे बारह साल का, तो बारह साल का है। अब जो चीज उसमें उसी का डिवाइड जो निकालना उसका मल्टीप्लाई, बारह में हम एक का डिवाइड करेंगे तो बारह बार कैंसिल होगा, तो इस बारह का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो ये बारह का और बारह ये छत्तीस, ये छत्तीस के। लेकिन ये छत्तीस वैल्यू कब का है, जब का ये रेशियो, और रेशियो कब का है अभी आपका पांच साल पहले का है। हमें चाहिए कब की वैल्यू है, हमें वर्तमान वैल्यू चाहिए, तो वर्तमान वैल्यू के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पांच हमें जोड़ना पड़ेगा। तो पांच अपन जोड़ दिए इसमें, तो छह और पांच ग्यारह, सौ इकतालीस साल के ये आपके हो गए। तो वर्तमान आयु कितनी निकल के आई इनकी, फोर्टी वन, यही इसका आंसर था। ठीक है, उम्मीद करता हूं खूब खींच के आपको समझ में आ रहा होगा आज का। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला प्रश्न, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, नीना का विवाह है। देखो विवाह वाला क्वेश्चन आ गया है तो आप काफी खुश हो रहे होंगे क्योंकि आपका भी कभी विवाह होगा, लेकिन मेरे हिसाब से तो आपका विवाह होना ही नहीं है, क्योंकि आजकल बिना नौकरी के विवाह पूरा हो ही नहीं सकता है। आप समझ सकते हो, आपको तो सम्मेलन में जाना पड़ेगा अगर आप एसएससी क्वालिफाई नहीं कर पाए तो। और सम्मेलन में भी लड़कियां क्या है आजकल आपको पता है, किसे आप सुन रहे होंगे, फलाने दूल्हा ने एसएससी क्वालिफाई नहीं किया इसलिए उनकी दुल्हन किसी तीसरे के साथ भागी, तो ऐसी स्थिति भी हो सकती है। इसलिए आपसे हम कह रहे हैं आपकी बेइज्जती नहीं हो, इसलिए एसएससी क्वालिफाई कर लें। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अभी विवाह वाला क्वेश्चन है। नीना का विवाह छह वर्ष पहले हुआ था। कब हुआ था भाई? छह साल पहले। तो हमने माइनस सिक्स लिखा, इसका मतलब क्या है, छह साल पहले की अपन बात कर रहे हैं एक रिमाइंडर के तौर पे। तो इनने बोला छह वर्ष पहले इसका विवाह हुआ था, आज उसकी आयु, उसके विवाह के समय की आयु का कितना है अभी आपका पांच बटे चार है। विवाह की समय की आयु का पांच बटे चार, ठीक है। आज उसकी आयु देखो, एक है आज की आयु, एक है विवाह के समय की आयु, और एक कब की है अभी आज की आयु। तो वो क्या कह रहा है कि आज उसकी आयु उसकी विवाह के समय की आयु का पांच बटे चार है। मान लो विवाह के समय की आयु मान लो जई है, तो इसका हमें कितना करना पड़ेगा, पांच बटे चार करना पड़ेगा, तब आज की वैल्यू निकलेगी। तो हम विवाह कितना मानेंगे जो चार से कैंसिल हो जाए, तो सबसे आसान नंबर क्या है, वो चार ही है जिससे अपन कैंसिल कर सकते हैं। तो मानते हैं अपन नीचे वाली संख्या तो निकलती है ऊपर वाली, तो आज कितने के अभी पांच के। तो ये रेशियो अभी आपका चार पांच का आज का और विवाह के समय की आयु का। अब हमसे क्या कह रहे हैं, उसके पुत्र की आयु उसकी वर्तमान आयु की एक बटे दस, उसके पुत्र की आयु उसकी वर्तमान आयु की एक बटे दस है, तो उसके पुत्र की आयु निकालना है। तो सबसे पहले आज उसकी आयु निकालना, उसका एक बटे दस करेंगे तो पुत्र की आयु निकलेगी, क्योंकि उसने बोला है कि उसके पुत्र की आयु उसकी आज की वर्तमान आयु की एक बटे दस है। तो सबसे पहले ये बताइए विवाह कितने साल पहले हुआ था? भाई छह वर्ष पहले हुआ था। हमारे हिसाब से विवाह देखो आज से कितने साल पहले हुआ था? भाई एक साल पहले हुआ था। तो जो चीज में उसी का डिवाइड, जे कह रहे हैं कि साहब छह वर्ष पहले हुआ था, वो हमारे रेशियो के हिसाब से एक वर्ष पहले हुआ था। जो चीज में उसी का डिवाइड करना है, निकालना किसके बारे में, आज उसकी आयु कितनी है। तो गुणा करेंगे भी अपन कितने का, पांच का, तो छह पंचे तीस। लेकिन ये वर्तमान आयु किसकी निकली है, ये नीना की वर्तमान आयु निकली है, लेकिन निकालनी किसकी है, बच्चे की निकालनी है, बच्चा कितने साल का है, ठीक है। तो बच्चा कितने साल का जरा देखते हैं। अभी यहाँ पे गुणा किया भी अपन ने एक बटे दस का, क्योंकि भाई एक बटे दस गुना है बच्चा उसकी वर्तमान आयु का। तो एक जीरो से एक जीरो चला गया, बच्चा कितने का भी तीन साल का। तो तीन साल का बच्चा है, काफी खुश होगा क्योंकि अभी एग्जाम में प्रिपरेशन के लिए नहीं उतरा है, केवल खेल कूद के दिन चल रहा है। कितना अच्छा होता है जब अपन छोटे होते हैं, मिट्टी खाते हैं, ठीक है, यहाँ वहाँ घूमते फिरते हैं, किसी भी कुत्ते की पूंछ पकड़ ली, हिला डुला दिया भाई, ठीक है, तो काफी अच्छा टाइम वो होता है। लेकिन अब अब अपनी पूंछ हिला रहे हैं, ठीक है, खुद घूम रहे हैं पूंछ हिलाते हुए इधर उधर, कुछ तो मिल जाए, कुछ मिल ही नहीं रहा है। चलो अगला क्वेश्चन लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पाँच वर्ष बाद एक पिता अपनी आयु अपने पुत्र की आयु की तीन गुनी हो जाएगी। देखो पाँच वर्ष बाद एक पिता की आयु, फादर एंड सन की बात हो रही है, फादर एंड सन, ठीक है, कब की? पाँच साल बाद की बात हो रही है। पाँच साल बाद क्या हो रहा है भाई, वह अपने पुत्र से तीन गुना है तो तीन हो जाएगा, तो पुत्र एक ही रह जाएँगे, तभी तीन गुना होगा। फिर क्या कह रहा है भाई, फिर क्या रहा है कि जबकि पाँच वर्ष पहले क्या था, सात गुना, सात गुना था भाई, कितने वर्ष पहले, पाँच वर्ष पहले। तो आप खुद देख रहे होगे पाँच साल बाद पाँच साल पहले टोटल डिफरेंस कितने का बना, दस साल का, लेकिन रेशियो में यहाँ चार का यहाँ जीरो का, जो कि गलत है भाई। सेम होना चाहिए भाई गैप, तो गैप सेम नहीं है तो गैप सेम अपन बनाएँगे भाई। और गैप सेम कैसे बनाएँगे भाई अपन, देखो फादर सन के लिए इसके अंतर का गुणा इधर कर देंगे, कितने का गुणा होगा भाई, आठ का, आठ नहीं छह का अंतर है, तो छह का मल्टीप्लाई इधर और इधर कितने का भी दो का, तो दो का मल्टीप्लाई इधर करिए, नया रेशियो आपका बनेगा इस साइड। तो छह तिया अठारह, छह एकम छह, दो सत्ते चौदह, दो एकम दो, ठीक है। तो ये नया रेशियो बना आपका बढ़िया वाला, ठीक है, समझ में आया होगा अभी आपको। अब आप देख रहे होगे यहाँ कितने का अंतर, चार का, यहाँ पे कितने का अंतर, चार का, तो अब गैप समान है, तो इनके हिसाब से कितने का गैप है, दस साल का, हमारे हिसाब से चार का, और जो निकालना उसको मल्टीप्लाई करना होता है। किसके बारे में पूछा अपन से, पिता की वर्तमान आयु क्या है। अब देखिए पिताजी तो सब आपके या तो ये हैं फादर या तो ये हैं, इसका मल्टीप्लाई करोगे तो इनकी वैल्यू निकलेगी, इसका मल्टीप्लाई करोगे तो इनकी वैल्यू निकलेगी। ये कब का है, चलिए इसका मल्टीप्लाई कर देते हैं, अठारह का मल्टीप्लाई करते हैं तो दो दूनी चार, दो पंचे दस, दो नम अठारह, नौ पंचे पैंतालीस, तो ये पैंतालीस निकली, लेकिन कब की, जब का ये रेशियो था। रेशियो कब का था भाई, ये पांच साल आगे का था, लेकिन चाहिए कब की, वर्तमान की। अब बात ये हो गई कि भाई कोई आदमी पांच साल बाद, आज से पांच साल आगे पैंतालीस साल का है, तो वर्तमान में कितने का होगा, पांच कम कर लो। तो वर्तमान में एट प्रेजेंट की बात चल रही है, तो प्रेजेंट टाइम में कितने का हो जाएगा वो, फोर्टी ईयर्स का। तो ये आंसर है उसका, ठीक है। तो एट प्रेजेंट कितने का हो गया, कितने का हो गया वो, चालीस साल का, ये आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, इसको हटाते हैं, समझ में आ गया होगा अभी आपको। देखिए छह वर्ष पहले जगन्नाथ बद्री से दुगना था। छह वर्ष पहले की बात हो रही है, कितने साल की हुई, छह साल पहले। और छह साल पहले टाइम ही कुछ और था, वैकेंसीज बहुत आती थी, लोग बाग काफ़ी कम प्रिपरेशन करते थे। अब तो भाई ये देखो दिल्ली यूनिवर्सिटी में मतलब निन्यानवे पॉइंट नाइन नाइन पे ही एडमिशन खत्म होने लगते हैं, नाइन सेवन पे ही मतलब बच्चे इतने एडवांस हो गए, सौ में तो सौ नंबर सारे सब्जेक्टों में। मतलब हमारे ज़माने में तो नब्बे परसेंट में जिला टॉप हो जाता था, और आज हर एक घर में पता पड़ा किसी ना किसी का कोई रिश्तेदारी नाइन नाइन्टी फाइव परसेंट लेके आता है। मतलब ज़माना चेंज हो गया कि पता नहीं एजुकेशन सिस्टम चेंज हो गया, समझ में नहीं आता है। बेरोजगारों की लाइन लग रही है। अब चाइनीज़ लोग अपन से आगे क्यों, उसका एक रीज़न है, क्योंकि वो M S C, B A, B com नहीं करते हैं, वो टेक्नोलॉजी पे वार करते हैं। टेक्नोलॉजी, हर एक आदमी टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ है और उनके घर में भाई सीडी बना देते हैं, डीवीडी बना देते हैं, और हम क्या बनाते हैं, केवल बेवकूफ़ बनाते हैं या चूना लगाते हैं, बेवकूफ़ बनाते हैं और कुछ नहीं आता है। ठीक है, तो हमारे इंडिया में एक तो कमीशन खोर, दूसरी रिश्वतखोर और तीसरी क्या है, केवल बेरोजगार सड़क पे यहाँ पे ठेला लगाते हुए दिखेगा या वहाँ पे ठेला लगाते हुए या प्रिपरेशन करते हुए दिखेगा। उनके यहाँ पे ये सिस्टम नहीं है, जिसके अंदर जो टेक्निक्स है, जो उनको आता है उसका वो यूज करते हैं, उनकी सरकार भी सपोर्ट करती है। हमारे यहाँ तो पता ही नहीं, आप जानते ही होंगे क्या चल रहा है। तो कोई समस्या की बात नहीं है, फिर भी अपन ये कहते हैं अगर आपके अंदर टैलेंट है तो आप बेरोजगार नहीं रहोगे, अगर आपके अंदर टैलेंट है तो ठीक है। तो चलिए अपन तो पढ़ाई करते हैं, पढ़ाई करने से ही अपन को कुछ मिलेगा। तो इनने क्या बोला कि छः वर्ष पहले जगन्नाथ बद्री से आयु में दुगना था, तो वह आयु में दुगना था जगन्नाथ बद्री से, ठीक है। तो ये दो, तो ये कितना भाई एक, ठीक है, ये दो और ये एक। आगे क्या दे रखा है, आगे दे रखा है इसमें, जबकि पांच वर्ष पहले सात गुना, पांच वर्ष पहले सात गुना, ऐसे ही होगा, ठीक है। वर्तमान आयु पूछा है पिता की। अच्छा, ये क्वेश्चन शायद मिसप्रिंट है, पर आने वाले क्वेश्चन को मिक्स कर दिया है, इसलिए इस क्वेश्चन को हटाइए थोड़ा, ये मिसप्रिंटिंग है इसमें। चलिए, क्योंकि या तो जगन्नाथ की पूछेगा या बद्री की पूछेगा, उसमें पिताजी की पूछ रहा है, पता ही नहीं है कौन पिता है, जगन्नाथ है कि बद्री है, उसका कुछ पता ही पता नहीं है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं भाई। क्वेश्चन क्या है, जयेश विजय से आयु में दुगना, जयेश विजय से आयु में दुगना, ये दुगना है इनसे, ठीक है, और सुरेश से आधा, ये जयेश है विजय से आयु में दुगना और सुरेश से कैसे है आधा। अब ये बताओ ये व्यक्ति इससे आधा है तो ये कितना हो जाएगा अभी, चार, चार का आधा दो, ठीक है, ये बात इनने बोली है। यदि सुरेश और विजय की आयु का योग पिचासी है, यदि सुरेश और विजय की आयु का योग कितना दिया अभी 85, तो देखो इनके हिसाब से 85, हमारे हिसाब से कितना अभी पांच, कितनी बार कैंसिल भाई सत्रह बार। अब इस सत्रह में जिस चीज का मल्टीप्लाई करेंगे रेशियो में उस वो चीज निकलेगी। हमसे क्या पूछ रहे हैं अभी यहाँ पे, ये पूछा जा रहा है कि जयेश की आयु कितनी है, तो जयेश की आयु भी, जयेश कितनी है अभी दो, दो का मल्टीप्लाई सत्रह में करेंगे तो ये वैल्यू कितनी बन जाएगी भी आपकी चौंतीस। तो आंसर कितना हो गया अभी थर्टी फोर। ये आंसर था इस क्वेश्चन का, ठीक है। तो आप डायरेक्ट भी ऐसे आंसर लगा सकते थे, यहाँ तक पहुंचे तो देख लो आंसर कौन सा है, सत्रह से कैंसिल हो रहा था वो आंसर होता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते भी अपन इसको हटाते हैं। अगला क्वेश्चन है आज का, चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं, ये आज का लास्ट क्वेश्चन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, पुत्र और पिता की वर्तमान आयु का योग अनुपात दिया एक पांच। पुत्र और पिता, ठीक है, सन एंड फादर, ठीक है, वन रेशियो फाइव ये दे रखा है। ये कब का है, वर्तमान का, ठीक है। उनके माता और पिता की आयु का अनुपात चार पांच। माता पिता, फादर के साथ कौन आ गई, मदर, तो माता पिता का कितना दिया अभी चार पांच, तो माता के नीचे चार और इसके नीचे पांच, ये ध्यान रखना, माता के नीचे माता की वैल्यू और पिता के नीचे पिता की वैल्यू, ठीक है, जैसे दे रखा है। अब आगे क्या कह रहे हैं, दो वर्ष बाद पुत्र और माता की आयु का अनुपात तीन दस है, दो वर्ष बाद, ठीक है। पहले तो अपन यहाँ पे बात करो, ये तो कॉमन चीज है, इसका मतलब चार यहाँ पे, तो हम यहाँ पर चार लिख सकते हैं, तो फाइनल आपका रेशियो कितना बनेगा, एक पाँच चार, ये रेशियो में हमने आपको बताया था, ठीक है। तो यहाँ पे एक लाइन मिल गई कि अगर ये एक है तो पिताजी कितने हैं अभी पांच, तो माताजी कितनी है अभी चार, ठीक है, माताजी कितनी है अभी चार। अब ये क्या कह रहा है, दो वर्ष बाद, दो वर्ष बाद भाई पुत्र, यहाँ पे एक्स लगा दो, यहाँ एक्स लगा दो, यहाँ एक्स लगा दो, तो एक्स प्लस का टू हो जाएगा। दो वर्ष बाद माताजी एक्स प्लस की टू हो जाएंगे। क्या कह रहा है, इनका अनुपात कितना हो जाएगा भाई, तीन दस हो जाएगा। इनका अनुपात कितना हो जाएगा भाई, थ्री टेन हो जाएगा। पिता की वर्तमान आयु चाहिए तो इनका थ्री रेशियो टेन हो जाएगा, तो पिता की वर्तमान आयु हमें चाहिए। तो यहां से हमें क्या निकालना पड़ेगा, एक्स की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। कैसे निकलेगी भाई आपकी, एक्स प्लस का दो बटे में फोर एक्स प्लस का दो, ठीक है, बराबर का थ्री बाई टेन। या फिर अपन कैसे निकाल सकते थे, वही चीज कि यहां पर एक है, यहां पे चार है, तो यहां पे तीन है और यहां पे दस हो जाएगा, ठीक है। क्या हो सकता था अभी, यहां पर एक है तो यहां पे कितना हो जाएगा अभी आपका तीन, यहां पे चार है तो यहां पे कितना हो जाएगा भाई दस, यहाँ पे गैप दो का, यहाँ पे गैप कितने का भी आपका भाई छह का, जो कि गलत है। ये गैप हमें समान बनाना पड़ेगा, ये गैप हमें समान बनाना पड़ेगा। इनके हिसाब से गैप कितने साल का भी, दो साल का है। इनके हिसाब से गैप कितने का है, दो साल का। हम देखते हैं कितना अभी आपका ये मल्टीप्लाई करना पड़ेगा अभी अपन को, यहाँ पे कितने का सात का, इस पूरे इक्वेशन में सात का मल्टीप्लाई होगा और इधर कितने का मल्टीप्लाई होगा, इन दोनों में अंतर कितना तीन का, तीन का मल्टीप्लाई होगा, तब जाके वो गैप समान बन पाएगा। लेकिन अगर आप मुसीबत से बचना चाहते हैं, चलिए ठीक है, हमें कुछ समझ में नहीं आएगा कि ये कैसे बढ़ रहा है वो कैसे घट रहा है, तो बड़ा आसान है। अगर इसको x माना, इसको x माना, तो यहाँ पर ये दो साल बाद x plus का कितना हो जाएगा दो, और यहाँ पर ये कितनी हो जाएंगी फोर एक्स प्लस का दो। अब ये अनुपात और ये अनुपात बराबर होना चाहिए, क्योंकि ये अनुपात कब का है, दो साल बाद का है। तो x plus का दो बटे में कितना भी फोर एक्स प्लस का टू और is equal to कितना है थ्री बाई टेन। मल्टीप्लाई करते हैं तो दस एक्स प्लस का कितना भी ट्वेंटी is equal to कितना हो जाएगा बारह एक्स प्लस का कितना भी छः, ठीक है। एक्स एक्स एक साइड कर लो, संख्या संख्या एक साइड कर लो, तो ये साइड आएगा तो चौदह बचेगा और ये साइड चला जाएगा तो दो एक्स बचेगा, तो एक्स की वैल्यू मिली अपन को सेवन।
एक्स की वैल्यू सेवन है, हमसे पूछे किसके बारे में भाई, फादर की वैल्यू पूछी है, तो फादर कितने अभी फाइव एक्स है वर्तमान में, तो सात पंचे पैंतीस अपना आंसर हो जाएगा, ठीक है। फाइव एक्स मतलब कितना हो जाएगा, इसलिए फाइव एक्स इक्वल टू कितना बनेगा आपका पैंतीस, ठीक है। तो पैंतीस अपना आंसर था, ठीक। ऑप्शन भी आप मिला लीजिए, तो ऑप्शन में आपको मिल जाएगा ई वाला आंसर लगेगा, नन ऑफ these, ठीक है। पिता की वर्तमान आयु ये लगेगी, क्लियर। तो ये अपना आंसर था। उम्मीद करता हूँ कि सारे क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे, और अगर दिक्कत आती है तो मैं आपसे यही चीज़ कहता हूँ कि इस वीडियो को आप पुनः एक बार देख सकते हैं। अब ये हो सकता है टाइम जा रहा है, तो भाई बात तो सही है कि अगर आपको कम समझ में आ रहा है तो टाइम तो देना पड़ेगा। देखिए जो चीज़ें आपको कम समझ में आए उस पर टाइम ज़्यादा दीजिए, वो आपके लिए ईजी बन जाएगी, आसान बन जाएगी आपके लिए, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिए, आप अपनी स्पीड को स्लो कर दो। अगर आपका दिमाग कह रहा है कि आप नहीं समझ पा रहे हो तो आप अपनी स्पीड को स्लो कर दो, स्लो स्पीड करोगे आपको चीज़ें समझ में आने लगेंगी, ठीक है। हड़बड़ाने का नहीं, बिल्कुल भी हड़बड़ाना नहीं है, और टाइम से बिल्कुल स्लॉट बना बना के धीरे धीरे करके चीज़ों को, बड़े चीज़ों को छोटा छोटा काट काट के आप उसको सॉल्व करना है। चलिए तो अगले नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं अभी अपन, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।